Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, न्यू प्रैक्टिस का ये उनतीसवां प्रैक्टिस है। M P work two three, U P T G T P G T, U P L T grade, B P S C T R E four and अन्य सभी Physical Education कंपटीशन एग्जाम के लिए मैं डेली बेसिस पे आपको प्रैक्टिस करा रही हूँ। डेली बेसिस पे मेरे साथ जुड़े रहिए। आप थ्योरी सेशन पढ़ना चाहते हैं तो चैनल की Playlist में जाइए, सभी टॉपिक को मैंने अच्छे से कवर कराया हुआ है। तो दोस्तों डेली बेसिस से प्रैक्टिस करते रहिए। Practice makes a man perfect. Practice ही आपको महान बना सकता है, सफलता दिला सकता है। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन नंबर वन है कि एक मानक स्विमिंग पूल की लंबाई क्या होती है। तो दोस्तों एक मानक स्विमिंग पूल की लंबाई या चौड़ाई पचास गुणे इक्कीस मीटर होती है, होती थी पहले, लेकिन अब पचास गुणे पच्चीस मीटर हो गया है। लंबाई पचास मीटर एंड चौड़ाई पच्चीस मीटर, याद रखिए। तो एक मानक स्विमिंग पूल की लंबाई जो है पचास मीटर और चौड़ाई पूछेगा तो पच्चीस मीटर, याद रखिएगा। इसमें जो है गहराई होती है इसकी स्विमिंग पूल की वन पॉइंट एट मीटर, ठीक है। और लेन की संख्या आठ होती है। और दो हज़ार नौ में फीना द्वारा दस लेन की मान्यता कर दिया गया है। और लेन की जो प्रत्येक लेन की चौड़ाई जो होती है टू पॉइंट फाइव मीटर होती है, याद रखिएगा। और इसमें आ, मेन जो तैराकी की चार शैलियाँ होती हैं, जैसे कि free style, back stroke, breast stroke, butterfly. इसमें सबसे तेज तैराकी की तकनीक होती है फ्री स्टाइल, उसके बाद बटरफ्लाई, उसके बाद बैक स्ट्रोक, तब आपका ब्रेस्ट स्ट्रोक होता है। क्वेश्चन नंबर टू है, निम्न में से कौन सा दीर्घकालीन चोट का लक्षण है? Which of the following is a symptoms of a long term injury. तो दोस्तों इसमें दीर्घकालिक चोट क्या है? ये तो हड्डी टूटना, बहुत कमजोरी होना, ये दीर्घकालिक चोट नहीं है। ये क्या खेलते हुए दर्द हो रहा, कोई एक्टिविटी करते हुए आपको दर्द महसूस हो रहा है, वो दीर्घकालिक यानी क्रोनिक इंजरी के अंतर्गत आएगा। दीर्घकालिक यानी क्रोनिक इंजरी के अंतर्गत आएगा। जैसे कि दोस्तों जो पुरानी चोटें होती हैं सामान्य परिस्थितियों में जैसे नॉर्मल है, आप उस समय उस कंडीशन में आपको दर्द नहीं करती, लेकिन जब खेलते समय या कोई भारी एक्टिविटी करते समय जब उस पर अधिक दबाव पड़ता है, प्रेशर पड़ता है, तो दर्द शुरू हो जाता है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, एक बेंच से फर्श पर कूदना तथा तुरंत वापस बेंच पर आ जाना, यह क्रिया किस प्रकार के भार को दर्शाती है? तो दोस्तों आप जान रहे हैं, ये बेंच है आपका, ठीक है, इस पे फर्श पर कूदना, बेंच से फर्श पर कूदेगा व्यक्ति और फर्श से पुनः बेंच पर वापस आ जाना, इसी तरह लाइन से लगा होता है। इसको प्लायोमेट्रिक्स कहते हैं, जो विस्फोटक शक्ति को बढ़ाता है।
क्वेश्चन नंबर चार है, हृदय की दीवार का मध्य कोर्स कौन सा है? Which are the middle coat of the heart wall. दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं ये तीन परतों से मांसपेशी, तीन मांसपेशियों के परतें से बना होता है। सबसे बाहरी परत को एपिकार्डियम या पेरिकार्डियम भी कहते हैं, ठीक है। और मध्य परत को मायोकार्डियम, आंतरिक परत को हम एंडोकार्डियम कहते हैं। तो जो यहाँ पे कौन सा परत पूछा है, मध्य परत, तो मायोकार्डियम आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, वॉलीबॉल में टॉप स्पिन के कारण होते हैं। वॉलीबॉल में टॉप स्पिन के कारण होते हैं। दोस्तों वॉलीबॉल में टॉप स्पिन के कारण निम्न कोण उछाल होता है, जिससे बॉल की ऊंचाई तेजी से घटती है तथा विरोधी टीम को संभालने और रिबाउंड करने हेतु बहुत कम समय मिल पाता है। वॉलीबॉल के खेल में टॉप स्पिन का प्रयोग खिलाड़ी स्पाइकिंग या सर्विस के दौरान करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, हॉकी के खेल में अंतिम रेखा से यानी एंड लाइन से डी की दूरी कितनी होती है? What is the distance of D from the end line in hockey. तो दोस्तों एंड लाइन से जो डी होती है, डी सर्कल होती है हॉकी में, वो होती है आपकी सोलह गज। कितनी होती है? सोलह गज। सोलह गज यानी मीटर में चौदह दशमलव छः तीन मीटर, याद रखिएगा जो सोलह यार्ड शूटिंग सर्कल होता है। और जो इंड लाइन से पेनल्टी स्पॉट यानी कि गोल पोस्ट से जो होता है पेनल्टी स्पॉट की जो दूरी होती है सात गज यानी कि छः दशमलव चार जीरो मीटर, जिसकी व्यास होती है छः इंच। जो हॉकी का फील्ड होता है ये सौ गुणे साठ गज होता है, लंबाई चौड़ाई सौ गज यानी कि इक्यानवे दशमलव चार जीरो मीटर और चौड़ाई साठ गज यानी कि पचपन मीटर, याद रखिएगा। हॉकी के गोल पोस्ट की बात करें तो गोल पोस्ट की जो लंबाई होती है चार गज होती है यानी three point six six metre, और गोल की ऊंचाई जो होती है सात फुट यानी two point eight one four metre. अब बैक बोर्ड की ऊंचाई अठारह इंच होती है, मैंने इसके बारे में अच्छे से बताया हुआ है स्पोर्ट्स मेजरमेंट में, Playlist में जाके देखिए, सभी गेम को मेजरमेंट के मैंने अच्छे से बताया हुआ है। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि शारीरिक कौशल सीखना संबंध रखता है। तो दोस्तों हम किसी भी स्किल को सीख रहे हैं, ठीक है, केवल हाथ पैर हिलाने से तो काम नहीं चलेगा। जब भी हम हाँ, हाथ पैरों का गति का यूज करते हैं तो उसको मोटर लर्निंग बोला जाता है। तो यहाँ पे जो आ, किसी भी चीज़ को हम सीख रहे हैं तो हमारा दिमाग भी अच्छा होना चाहिए, उसका इफेक्ट भी सही होना चाहिए एंड हम अपने सभी अंगों का अच्छे से इस्तेमाल भी करें। तो संज्ञानात्मक सीखना यानी कि कॉग्निटिव लर्निंग, प्रभाव सीखना यानी कि लर्निंग बाई इफेक्ट, गत्यात्मक सीखना यानी कि मोटर लर्निंग, ये तीनों चीज़ें दिया था आपके बेंजामिन जो आपने मैस्लो, मैस्लो ने इसको दिया है सिद्धांत को सीखने का। तो ये आपका तीनों चीज़ें जो है आपको ऑल ऑफ द एबव आपका कौशल सीखने का संबंध रखता है।
क्वेश्चन नंबर आठ है, उत्तम स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है। What is the necessary of good health? तो गुड हेल्थ के लिए दोस्तों केवल आप पोषण लेंगे, लेते जाएंगे लेते जाएंगे, कोई एक्टिविटी नहीं करेंगे तो ओवरडोज हो जाएगा। तो आपके लिए उचित पोषण, बैलेंस डाइट, प्रॉपर न्यूट्रिशन लेना आवश्यक है। बट बट उसके अलावा रेगुलर एक्सरसाइज, डेली बेसिस पर नियमित व्यायाम, और जो आपका प्रॉपर लाइफ स्टाइल डेली का कैसा है, उचित रहन सहन, यानी कि आप कितने बजे सोते हैं, कितने बजे उठते हैं, ये सभी चीज़ें जो डेली रूटीन है, ये तीनों चीज़ें आपके लिए उत्तम हेल्थ यानी गुड हेल्थ के लिए आवश्यक है। तो उपरोक्त सभी यहाँ पे all of the above right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, प्रेरणा की विधियाँ हैं। What are the methods of motivation? तो दोस्तों आपको किसी चीज़ में अगर रुचि है, इंटरेस्ट है, तो वहाँ भी आपको करने की प्रेरणा आती है, आप उसको अच्छे से करते हैं। और आप किसी किसी चीज़ में सक्सेस मिलता जा रहा है तो उसमें और करने की प्रेरणा आती है। सक्सेस भी है, सामूहिक कार्य आपको उसमें रुचि आती है, टीम वर्क में भी। इन तीनों चीज़ों से ये प्रेरणा की विधियाँ हैं। तो उपरोक्त सभी ऑल ऑफ द एबव आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है। और जो प्रेरणा होती है, मोटिवेशन दो प्रकार की होती है, एक आंतरिक प्रेरणा यानी इंट्रिंसिक इंटरनल मोटिवेशन, और बाहरी प्रेरणा यानी कि बाह्य मोटिवेशन। आपके अंदर से जो आवाज़ आ रही है, अंदर से जो निकल रहा है, वो आपका आंतरिक मोटिवेशन है। जो बाहर से किसी के पुरस्कार से, किसी के समझाने से जो मोटिवेशन आ रहा है, किसी को देखकर, वो बाहरी बाह्य मोटिवेशन है। क्वेश्चन नंबर टेन है, डिप्थीरिया मुख्य रूप से होता है। तो दोस्तों डिप्थीरिया जो होता है वो श्वसन तंत्र को प्रभावित करता है ज़्यादातर, ठीक है, जो कैरिनोबैक्टीरियम डिप्थेरी बैक्टीरिया से फैलता है। डिप्थीरिया को हम रोहिणी भी कहते हैं, याद रखिएगा। डिप्थीरिया को हम क्या कहते हैं, रोहिणी भी कहते हैं। ये श्वास नली को प्रभावित करता है, इसमें तो तीव्र ज्वर होता है, श्वास में पीड़ा होती है, और जो हमारे जो कंठ होता है उसमें जाले जैसा बन जाता है। ये ज़्यादातर छोटे बच्चों में होता है, ठीक है। ये ज़्यादातर किस में होता है, छोटे बच्चों में होता है, तीन से पाँच वर्ष तक के बच्चे को, परंतु कभी-कभी वयस्कों में भी हो सकता है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, स्वेटलिंग कप संबंधित है। Swaythling cup is related to, तो स्वेटलिंग कप दोस्तों पुरुष टेबल टेनिस से संबंधित है। यहाँ पे टेबल टेनिस आपका राइट आंसर हो जाएगा। पुरुष टेबल टेनिस, महिला टेबल टेनिस देगा तो स्वेटलिंग कप जो है पुरुष टेबल टेनिस से संबंधित है। इसके मुख्य खिलाड़ी हैं जैसे कि कमलेश मेहता, उषा सुंदरराज आदि। और टेबल टेनिस में और जैसे कि आपके कप एंड ट्रॉफी है, जैसे बर्ना बेलाक कप पुरुष के लिए, पुरुष एकल में पीठापुरम कप, महिला में जयलक्ष्मी कप, महिला एकल में श्रावणकोर कप एंड अन्य में Rajkumari challenge cup, Ramanuj trophy, Padmavati cup, Swaythling cup, Indira cup, Electra Sword cup, gulf cup, Caribbean cup, you ant cup, India cup, Saint Bride cup, Iran cup, golden cup, Asian cup आदि हैं इसके।
क्वेश्चन नंबर बारह है, मस्तिष्क का भार पूरे शरीर के भार का लगभग कितना होता है? तो दोस्तों पूरे शरीर का भाग एक बटे पचासवां भाग यानी कि दो परसेंट भाग होता है मस्तिष्क का भाग। और यह जैसे कि ये हमारे मस्तिष्क का जो भार होता है मनुष्य के पुरुषों के लिए तेरह सौ पचास से चौदह सौ पचास ग्राम और महिलाओं के लिए बारह सौ पचास से तेरह सौ पचास। क्वेश्चन नंबर तेरह है, रक्त की अशुद्धियां निम्न में से कहाँ पे जाकर छन जाती हैं? दोस्तों in which organ do impurities blood get filtered. तो दोस्तों ये होता है हमारे किडनी में, किडनी के ग्लोमेरुलस में जो हमारे नेफ्रॉन होती है, ठीक है, नेफ्रॉन नलिका में छनता है। ब्रिक, जैसे कि ब्रिक में लगभग किडनी में एक मिलियन नेफ्रॉन होते हैं और दोनों ब्रिक लगभग 1.3 लीटर रक्त को प्रति मिनट फिल्टर करता है और अठारह सौ एक हज़ार आठ सौ पचास लीटर रक्त प्रतिदिन वृक्कों से होकर बहता है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, ओलंपिक में भारत ने सर्वप्रथम फुटबॉल प्रतियोगिता में कब भाग लिया? When did India first participate in football competition in the Olympics? तो दोस्तों ओलंपिक में इंडिया ने सबसे पहले पार्टिसिपेट कब किया? तो सबसे पहले पार्टिसिपेट किया इंडिया ने 1948 में। कब किया? 1948 में लंदन इंग्लैंड में प्रथम बार भाग लिया भारत ने फुटबॉल प्रतियोगिता में। तो 1948 आपका राइट आंसर हो जाएगा। 1948 कहाँ पे हुआ था ओलंपिक? लंदन इंग्लैंड में। जिसके भारतीय पुरुष टीम के कप्तान थे, भारतीय फुटबॉल टीम के कप्तान टॉम बेंगल थे और भारतीय टीम अपना पहला मैच दो एक से फ्रांस से हार गया था। फिर भारत की तरफ से एकमात्र गोल सारंग पानी रमन ने किया था। दूसरी बार भारत ने फुटबॉल में भाग लिया उन्नीस सौ बावन हेलसिंकी फिनलैंड में, जिसके कप्तान शैलेश मुन्ना थे और भारत की टीम युगोस्लाविया से हार गई थी। तीसरी बार फुटबॉल भारत ने फुटबॉल में भाग लिया उन्नीस सौ छप्पन मेलबोर्न ऑस्ट्रेलिया में सोलहवां ओलंपिक में और भारत ने चौथा स्थान प्राप्त किया। और भारत फुटबॉल के लिए अभी तक का सबसे अच्छा प्रदर्शन रहा। तीसरी बार जब भाग लिया उन्नीस सौ छप्पन मेलबोर्न, याद रखिएगा ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत ने फुटबॉल में ओलंपिक में सबसे अच्छा प्रदर्शन कब किया, तो जो चौथी बार भाग, तीसरी बार जब भाग लिया उन्नीस सौ छप्पन मेलबोर्न में चौथा स्थान प्राप्त किया, मेजबान ऑस्ट्रेलिया को चार दो से हराकर। ठीक है, तो भारत पहली आखिरी बार, पहली व आखिरी बार ओलंपिक में चौथे स्थान पर रहा उन्नीस सौ छप्पन में। फिर चौथा बार भारत ने फुटबॉल में भाग लिया उन्नीस सौ साठ रोम इटली में। भारत की टीम थे के पी के बनर्जी और भारतीय पुरुष टीम क्वार्टर फाइनल के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाई। भारतीय टीम ने फ्रांस को एक एक से बराबरी पर रोका। इस ओलंपिक के बाद जो उन्नीस सौ साठ रोम ओलंपिक के बाद फुटबॉल, भारतीय फुटबॉल आज तक ओलंपिक के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाई है। चार बार भाग लिया, उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ साठ। छप्पन में चौथा स्थान प्राप्त किया था, याद रखिएगा।
क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, ओलंपिक में भारत को सर्वप्रथम स्वर्ण पदक कब प्राप्त हुआ? When did India win the first gold medal in Olympic? तो दोस्तों आपको पता है कि ओलंपिक में भारत ने सबसे पहले भाग लिया था 1923 फ्रांस में, लेकिन आधिकारिक रूप से सबसे पहले भाग लिया था 1928 में, और पहली बार हॉकी भी खेला था भारत ने 1928 एम्स्टर्डम हॉलैंड ओलंपिक में, और पहली बार गोल्ड मेडल भी जीता था हॉकी में। ठीक है, तो 1928 में राइट आंसर हो जाएगा। अभी तक भारत ने हॉकी में कुल तेरह पदक जीते हैं, आठ स्वर्ण, एक रजत, चार कांस्य पदक, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह है, दक्षिण खेलों का आयोजन सर्वप्रथम कब हुआ? दक्षिण साउथ एशियन गेम। ठीक है, तो दक्षिण सार्क अगल बगल भारत के जितने भी देश हैं छोटे छोटे, वो सभी इसमें सम्मिलित होते हैं, तो इन्हीं के बीच गेम होता है और इन देशों के बीच भाईचारे, शांति, सद्भावना आदि की अभिवृद्धि के लिए दक्षिण खेलों का प्रथम आयोजन उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ चौरासी में। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, एक स्वस्थ व्यक्ति में सिस्टोलिक दबाव का दायरा कितना होता है? What is the range of systolic pressure in the healthy person? तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं जो मसल्स सिस्टोलिक और डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर होता है, तो जो बाएं निलय से शुद्ध रक्त महाधमनी की ओर जाता है और उस समय जो धमनियों पर दाब पड़ता है उसे हम सिस्टोलिक प्रेशर कहते हैं, जो 110 से 125 एम एम एच जी के लगभग होता है। और जब बाएं अलिंद से बाएं निलय में रक्त आता है उस समय जो डायस्टोल होता है, यानी कि जब बायां निलय शिथिलन अवस्था में होता है तो उस समय डायस्टोलिक प्रेशर होता है। उस समय धमनियों पर जो दाब पड़ता है उसे डायस्टोलिक कहते हैं। और डायस्टोलिक प्रेशर जो है सत्तर से नब्बे एम एम एच जी होता है। तो सिस्टोल करने में बायां निलय के संकुचन के दौरान जो रक्त का दाब धमनियों पर पड़ता है उसे सिस्टोलिक प्रेशर कहते हैं, जिसका मान 110 से 125 एम एम एच जी होता है, जिसमें 0.3 सेकेंड का समय लगता है। और डायस्टोलिक प्रेशर क्या होता है? जब बायां निलय पुनः प्रकुंचित होता है, शिथिलन अवस्था में होता है, तो रक्त उसमें भरने लगता है, तो उस दौरान जो दाब धमनियों पर पड़ता है उसे हम डायस्टोलिक प्रेशर कहते हैं, जो 70 से 90 एम एम एच जी होता है। और इसका समय 0.5 सेकेंड होता है, यानी कि सिस्टोल करने में 0.3 सेकेंड और डायस्टोल में 0.5 सेकेंड, यानी कुल 0.8 सेकेंड का समय लगता है एक धड़कन में हृदय के, याद रखिएगा। ठीक है, एंड साधारण अवस्था में जो है औसतन जो मानव हृदय का रक्तदाब होता है सिस्टोलिक डायस्टोलिक दोनों, तो एक सौ बीस अस्सी एम एम एच जी होता है, ठीक है। तो एक सौ बीस जाने का और एक सौ बीस आने का। क्वेश्चन नंबर अठारह है, मिलान करना है आपको। यहाँ पे देखना है जैव ऊर्जा, हमारा बायो एनर्जी किसके रूप में होता है, एटीपी के रूप में होता है दोस्तों, ठीक है। तो जैव ऊर्जा यहाँ पे हम ऐसे करके आपको दिखा रहे हैं ए बी सी डी, ठीक है। तो जैव ऊर्जा जो है एटीपी के रूप में हमारे मांसपेशियों में हमारे एकत्रित होता है, जिससे हम कोई एक्टिविटी करते हैं तो उसी से हमको ऊर्जा मिलती है। तो जैव ऊर्जा जो होता है वो एटीपी के रूप में होता है, तो ए का वन हो जाएगा, ठीक है। और स्वास्थ्य क्या है दोस्तों, स्वास्थ्य जीवन का आधार है। हेल्थ जो है बेसिक्स ऑफ लाइफ, जीवन का आधार है, तो बी का फोर हो जाएगा, यानी कि वी का फोर। ऊर्जा क्या है दोस्तों, हम आप किसी को देखकर ही बता सकते हैं कि वो ऊर्जावान है कि बीमार है, तो ऊर्जा स्वास्थ्य झलक है, ठीक है, आपको देखकर पता चल सकता है, तो सी का टू हो जाएगा। एंड पोषण क्या है दोस्तों, जो न्यूट्रिशन है, इसके बिना तो हम जी ही नहीं सकते, तो अच्छे स्वास्थ्य का मूल है, ठीक है। अच्छा हम न्यूट्रिशन लेंगे तो हमारा स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, तो अच्छे स्वास्थ्य का मूल है हमारा न्यूट्रिशन बैलेंस डाइट, तो डी का थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो वन फोर टू थ्री कहाँ दिख रहा है, तो one four two three option number B आपका राइट आंसर हो जाता है यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, श्रोणी को मोड़ने में प्रयुक्त पेशी को किस नाम से जाना जाता है? The muscles use in flexion of the pelvic is known by which name. तो दोस्तों श्रोणी को, कुल्हे को जो मोड़ने में प्रयुक्त पेशी होती है, जो जांघ के सामने मसल्स होती है, उसे हम कहते हैं क्वाड्रिसेप्स मसल्स, जो चार पेशियों से मिलकर बना होता है, rectus femoris, vastus medialis, vastus intermedialis and sorry दोस्तों कितना, rectus femoris, vastus medialis, vastus intermedialis और एक और नाम नहीं आ रहा है। तो चार पेशियों से मिलकर बना होता है क्वाड्रिसेप्स, जो श्रोणी को मोड़ने और घुटने को फैलाने में मदद करता है। और उसके जस्ट साम जो हमारे जांघ के पीछे की मसल्स होती है उसको हैमस्ट्रिंग मसल्स कहते हैं, जो तीन पेशियों से मिलकर बना होता है, बाइसेप्स फेमोरिस, सेमी मेम्ब्रेनियस और सेमी टेंडिनियस, जो इसका जस्ट उल्टा काम करता है। ये श्रोणी को फैलाने और घुटने को मोड़ने का काम करता है हैमस्ट्रिंग ग्रुप।
क्वेश्चन नंबर बीस है, वही क्वेश्चन आ गया, हैमस्ट्रिंग जिसे मदिरा सीरा भी कहते हैं, मांसपेशी का प्रयोग किस लिए होता है? तो ये जांघ के पीछे पाई जाती है, तीन पेशियों से मिलकर बना होता है, बाइसेप्स फेमोरिस, सेमी मेम्ब्रेनियस और सेमी टेंडेनियस, जिसमें एक घुटने को मोड़ने में काम आती है, बेंडिंग द नी या flexion the knee. Question number इक्कीस है, खो खो पोल की जमीन से ऊंचाई कितनी होती है? The height of kho kho pole from the ground level is. तो दोस्तों खो खो पोल की जमीन से ऊंचाई 120 से 125 सेंटीमीटर यानी 1.20 मीटर से 1.25 मीटर होती है। जैसा कि आप जानते हैं जो खो खो का ग्राउंड है वो सत्ताईस गुणे सोलह मीटर होती है। कितनी होती है? सत्ताईस गुणे सोलह मीटर। खो खो का ग्राउंड सत्ताईस गुणे सोलह मीटर। अब पोल का जो है दूरी होता है, पोल से पोल के बीच में दूरी चौबीस मीटर होती है। पूरे ग्राउंड जो लाबी एरिया होता है डेढ़ डेढ़ मीटर का चौड़ा होता है, तो सत्ताईस गुणे सोलह, सत्ताईस में तीन जोड़ दीजिए, कुल एरिया हो जाता है तीस मीटर। क्वेश्चन नंबर बाईस है, मुक्केबाजी में प्रयोग किए जाने वाले दस्ताने का भार कितना होता है? The weight of gloves use in boxing. तो दोस्तों बॉक्सिंग में जो दस्ताने का वजन होता है वो आपका आठ से दस ओंस होता है। कितना होता है? आठ से दस ओंस, यानी कि दो सौ सत्ताईस से दो सौ चौरासी ग्राम। इस संख्या में दो, दो दस्ताने डबल्स होते हैं और दो जोड़े होते हैं जिसका भार आठ से दस ओंस और चमड़े के सिक्के का हिस्से का जो वजन होता है पाँच ओंस तक होता है। दोस्तों एक ओंस में अट्ठाईस दशमलव चार जीरो ग्राम होता है, याद रखिएगा। और दस्ताने का जो रंग होता है लाल नीला होता है। और जो आपके बॉक्सिंग जहाँ खेला जाता है उसको रिंग बोला जाता है। रिंग का आकार वर्गाकार होता है, जिसका लंबाई चौड़ा, जिसका बीस गुणे बीस फीट वर्गाकार होता है, याद रखिएगा। जो बॉक्सिंग का समय होता है दोस्तों, पुरुषों के लिए तीन तीन मिनट के तीन राउंड, प्रत्येक राउंड के बाद एक मिनट का ब्रेक होता है। और महिला के लिए दो दो मिनट के चार राउंड्स होते हैं, यानी कि एक बाइट में तीन राउंड। क्वेश्चन नंबर तेईस है, जूडो को ओलंपिक में कब शामिल किया गया? When was the judo include in the Olympics? तो जूडो को ओलंपिक में उन्नीस सौ अड़सठ में, सॉरी दोस्तों उन्नीस सौ चौंसठ में शामिल किया गया। कब शामिल किया गया जूडो को ओलंपिक में? तो उन्नीस सौ चौंसठ में शामिल किया गया। और उन्नीस सौ बानवे में बार्सिलोना स्पेन में महिला, महिलाओं को शामिल किया गया जूडो में।
तो जो जूडो है यह प्राचीनतम जापानी खेल है, जुजुत्सु से विकसित हुआ और जूडो का खेल कालीन बिछे फर्श पर दो खिलाड़ियों के बीच होता है। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, गैम्बिट शब्द का संबंध किस खेल से है? तो दोस्तों गैम्बिट शब्द शतरंज यानी चेस से रिलेटेड है और अन्य में इसके चेस में प्रयुक्त होता है checkmate, stalemate, castling, discovered, check आदि। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, भारत को एशियाई खेलों में पहली बार हॉकी में स्वर्ण पदक कब प्राप्त हुआ? When did Indian win the gold medal in hockey for the first time in the Asian game? तो दोस्तों एशियन गेम में सबसे पहले हॉकी में स्वर्ण पदक प्राप्त किया। जैसे कि हॉकी को एशियन गेम में शामिल किया गया उन्नीस सौ अंठावन में, किंतु भारत को इन खेलों में हॉकी में पहली बार स्वर्ण पदक प्राप्त हुआ उन्नीस सौ छाछठ के बैंकॉक थाईलैंड में। तो यहाँ पे उन्नीस सौ छाछठ आपका राइट आंसर हो जाएगा। उन्नीस सौ छाछठ के बैंकॉक थाईलैंड में भारत ने एशियन गेम में सबसे पहले स्वर्ण पदक प्राप्त किया, जबकि ओलंपिक में उन्नीस सौ अट्ठाईस में प्राप्त किया था, आप सबको याद है। तो एशियन गेम में भारत ने उन्नीस सौ छाछठ बैंकॉक थाईलैंड में हुए एशियन गेम में स्वर्ण पदक प्राप्त किया। भारत ने पाकिस्तान को एक जीरो से पराजित करके प्रतियोगिता का खिताब जीता था। तो अभी तक एशियन गेम में तीन बार प्राप्त हुआ है स्वर्ण पदक हॉकी में, उन्नीस सौ छाछठ में बैंकॉक में और उन्नीस सौ अंठानवे में भी बैंकॉक में और दो हज़ार चौदह तीसरी बार आपका दक्षिण कोरिया में, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, पेनिसिलिन की खोज किसके द्वारा की गई थी? दोस्तों पेनिसिलिन की खोज अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के द्वारा किया गया था, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, एड्स का जन्म स्थान माना जाता है, which is considered to be the birth place of AIDS. तो दोस्तों ब्रेथ प्लेस यानी कि जन्म स्थान माना जाता है अफ्रीका को, ठीक है, अफ्रीका को एड्स का जन्म स्थान माना जाता है और युगांडा को एड्स की राजधानी कहा जाता है, एक सर्वे के अनुसार पता लगा। और दोस्तों सर्वप्रथम जून उन्नीस सौ इक्यासी में एड्स का प्रथम रोगी कैलिफोर्निया में पाया गया, तो याद रखिएगा एड्स का जन्म स्थान है अफ्रीका, एड्स की राजधानी है युगांडा, सबसे पहले रोगी पाया गया एड्स का कैलिफोर्निया में उन्नीस सौ इक्यासी में, ठीक है। और एड्स जो है एच I V virus से फैलता है, एच I V यानी human immuno deficiency virus. Question number अट्ठाईस है, भुजंगासन किस बीमारी के लिए लाभदायक है? Bhujangasana is beneficial for which disease? तो दोस्तों भुजंगासन जो है वो दमा यानी अस्थमा रोगियों के लिए अच्छा होता है, ठीक है, दमा अस्थमा रोगी के लिए। और जो हर्निया के लिए बेस्ट होता है चक्रासन।
क्वेश्चन नंबर उनतीस है, निम्न में कौन सी गतिविधि खाली समय में खेले गए खेलों में उपयोग की जाती है? Which are the following activities use in sure game. दोस्तों यह नेट बॉल पास होता है, ये खाली समय में मनोरंजन के रूप में प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर तीस है, वायु की वह मात्रा जो प्रत्येक श्वसन क्रिया में अंदर व बाहर ले जाई जाती है। ठीक है, the amount of air that taken in and out in each respiratory action. दोस्तों इसे हम टाइडल वॉल्यूम कहते हैं। क्या कहते हैं? टाइडल वॉल्यूम कहते हैं। इसे हम टाइडल वॉल्यूम कहते हैं। ठीक है, टाइडल वॉल्यूम सामान्यतः वयस्क में 500 एम एल होता है। जैसे कि हमारे वाटर कैपेसिटी होता है, तो टाइडल वॉल्यूम क्या होता है, वाटर कैपेसिटी क्या होता है, इसका मान जो है छियालीस सौ एम एल होता है। वाटर वाइटल कैपेसिटी ज्ञात करने का सूत्र होता है tidal volume plus complementary air plus supplementary air. Vital capacity होता है कि अधिकतम अंतः श्वसन के बाद हवा की सबसे बड़ी मात्रा जो श्वसन के द्वारा छोड़ी जा सकती है, यानी कि पूरी ताकत लगाकर हम अंदर ले रहे हैं, बाहर ले रहे हैं। जैसे कि क्या होता है वाटर कैपेसिटी, जैविक क्षमता, कि ये फेफड़ों की वह क्षमता होती है जो एक बार पूर्ण रूप से इंस्पायरेशन यानी अंतः श्वसन करके पूरे बल के साथ जो हवा बाह्य श्वसन द्वारा यानी कि एक्सपायरेशन के द्वारा बाहर निकाली जाती है, उसी की मात्रा को हम वाटर कैपेसिटी कहते हैं। इसके बाद भी जो बच जाती है उसको रेसिड्यूअल वॉल्यूम यानी अपशिष्ट वायु कहते हैं। ठीक है, तो पूरे बल के साथ ताकत के साथ बात आएगा तो वहाँ वाटर कैपेसिटी होगा। वाटर कैपेसिटी ज्ञात करने का सूत्र होता है tidal volume plus complementary air plus supplementary air. Tidal volume में आप जान ही गए कि साधारण अवस्था में जब हम सांस अंदर लेते हैं बाहर छोड़ते हैं, जैसे आप हैं अभी नॉर्मली, उसे हम टाइडल वॉल्यूम कहते हैं, जो जिसका मान पाँच सौ एम एल होता है। टाइडल वॉल्यूम का मान कितना होता है? पाँच सौ M L plus complementary air, पूरक वायु, यानी समान श्वास के बाद पूरी यदि वायु को और जोर से अंदर लिया जाए, इंस्पायरेशन किया जाए, तो उसे हम कॉम्प्लीमेंट्री एयर कहते हैं, जिसका मान होता है तीन हज़ार एम एल। ठीक है, एंड प्लस सप्लीमेंट्री एयर क्या होता है, गहरे श्वास के साथ आप अंदर लिए और उसको छोड़ेंगे गहरे सांस के साथ, गहरे श्वास द्वारा वायु को बाहर निकालना, एक्सपायरेशन करना सप्लीमेंट्री एयर होता है, जिसका मान होता है ग्यारह सौ एम एल। ठीक है, और बराबर कितना हो जाएगा, छियालीस सौ एम एल। ठीक है, ये आपका वाइटल कैपेसिटी हो गया। लेकिन इन सब प्रक्रियाओं के बाद जब जो वायु हमारे फेफड़ों में बच जाती है उसे हम रेसिड्यूल या अपशिष्ट वायु कहते हैं, इसको भी जोड़ देंगे तो आपका टोटल लंग कैपेसिटी ज्ञात हो जाएगा। तो टोटल लंग कैपेसिटी ज्ञात करने का सूत्र होता है vital capacity plus residual volume. Residual volume का मान बारह सौ एम एल होता है, तो वाइटल कैपेसिटी कितना है आपका, छियालीस सौ एम एल। वाइटल कैपेसिटी कितना है, छियालीस सौ एम एल प्लस बारह सौ एम एल कितना हो जाएगा, बराबर अंठावन सौ एम एल। अंठावन सौ एम एल कितना हो जाएगा दोस्तों, अंठावन सौ एम एल। ठीक है, अंठावन सौ एम एल, ठीक है, तो पाँच दशमलव आठ जीरो लीटर ये टोटल लंग कैपेसिटी होता है और वाइटल कैपेसिटी छियालीस सौ एम एल। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, कक्षा का प्रबंधन निर्भर करता है। तो दोस्तों कक्षा का जो प्रबंधन होता है वो हमेशा सिखाने वाली क्रिया का प्रकार कैसा है उसके ऊपर निर्भर करता है, type of teaching activity. Question number बत्तीस है, जिनमें से आत्महत्या की थैली किसे कहते हैं? Which of the following is also called suicidal bag. तो दोस्तों सुसाइड बैग आत्महत्या की शैली कहा जाता है लाइसोसोम्स को। किसको कहा जाता है? लाइसोसोम्स को। आत्महत्या की थैली लाइसोसोम्स को कहा जाता है। एटम बम भी बोला जाता है, डाइजेस्टिव बैग भी बोला जाता है, ये सारी चीज़ें लाइसोसोम्स को बोला जाता है। क्यों? ये कोशिका लाइसोसोम्स के अंदर, लाइसोसोम्स क्या करता है? कोशिका की सफाई करने का काम करता है। लाइसोसोम्स के अंतर्गत बहुत सारे जल अपघटक एंजाइम्स होते हैं। इसकी खोज क्रिस्टियन डीवे ने किया था। यह झिल्लियों से ढकी हुई छोटी थैली होती है जिसमें बहुत सारे पाचक एंजाइम्स भी होते, भरे होते हैं जो प्रोटीन, वसा सबको तोड़ता है और अलग-अलग कर देता है। और जब कोई सूक्ष्म जीव कोशिका में प्रवेश करता है तो इन्हीं पाचक एंजाइम्स के कारण वो नष्ट हो जाता है। इसलिए इसको कोशिका का पाचन बैग या डाइजेस्टिव बैग भी कहा जाता है लाइसोसोम्स को। और यह बैक्टीरिया को मारने का काम करता है, मृत कोशिका को नष्ट करता है और कोशिकाओं को जो पूरी तरह खराब हो चुकी कोशिका है, अनुपयोगी है, तो उसको क्या कर देता है, उस कंडीशन में लाइसोसोम खुद फटकर बहुत सारे पाचक एंजाइम्स यानी जल अपघटक एंजाइम्स को मुक्त करता है, जिससे पूरी कोशिका ही नष्ट हो जाती है। इसलिए इसको आत्महत्या की थैली यानी सुसाइडल बैग कहते हैं। कुछ वैज्ञानिकों का मानना है कि इसे हाँ एटम बम भी बोला जाता है और कुछ लोगों का मानना है कि इसी से फटने से भी कोशिका विभाजन आरंभ होती है। दोस्तों जैसे कि आरबीसी में लाइसोसोम नहीं पाया जाता है तो वो आ, मरने पर कहाँ जाता है? आरबीसी में जाके मरता है। आरबीसी नहीं दोस्तों, स्प्लीन यानी प्लीहा में, जिसे उसको ब्लड बैंक कहा जाता है, स्प्लीन यानी प्लीहा को। तो ये था आज के सेशन में बत्तीस MCQ questions. I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। जिस भी क्वेश्चन में जो भी डाउट होगा कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए जिससे अन्य लोगों तक वीडियो पहुँच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।